वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं मल्टीपल अपडेट्स के बारे में। अपडेट्स ऑब्वियसली रॉ के बारे में, कल के मंडे नाइट रॉ के हमें क्या कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी इसके बारे में, क्या Brock Lesnar फेस टर्न करते हुए दिखाई दे सकते हैं इसके बारे में, एंड और भी बहुत सारी अपडेट्स होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और जिस किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। ओके, सो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। सो टॉपिक की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इस हफ्ते के मंडे नाइट रॉ के अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिलने वाला है। तो इस हफ्ते के मंडे नाइट रॉ के अंदर हमें देखने को मिलेगा undisputed WWE championship Cody Rhodes का अपीयरेंस, जहां पर कोडी रोड्स हो सकता है उनका एक सेगमेंट देखने को मिले। उस सेगमेंट के अंदर काफ़ी कुछ चीज़ें हमें यहां पर कोडी रोड्स की तरफ से देखने को मिल सकती है उनके फर्स्ट चैलेंजर को लेकर। सो let's see क्या होता है। एंड uh, इसके बाद अनाउंस है रिया रिप्ली एड्रेस करेंगी लिव लिव मॉर्गन के साथ में जो उनका फ्यूड है इसको लेकर। तो let's see भाई रिया रिप्ली और uh, जो लिव मॉर्गन है इनका क्या कुछ देखने को मिलता है और क्या मैच कंफर्म होता है बैकलैश के लिए इस बारे में। And Sami Zayn versus Chad Gable का इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मैच देखने को मिलने वाला है। तो ये मैच काफ़ी ज़बरदस्त होगा और इस मैच को भी देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है, Sami Zayn versus Chad Gable. And इसके बाद हमें द केल्टिक वॉरियर सेमस का रिटर्न देखने को मिलेगा। ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। सेमस हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे। भाई let's see इनका किसके साथ सामना होते हुए दिखाई देता है, क्या कुछ यहाँ पर किसी सुपरस्टार के साथ पर कन्फ्रंट करते हुए दिखाई देते हैं या फिर कोई एक सेपरेट सेगमेंट देखने को मिलता है। तो let's see क्या होता है, वो तो ओवरऑल सेमस के रिटर्न के बाद ही पता चलेगा। लेकिन कल सेमस का रिटर्न भी अनाउंस है, तो होप करते हैं काफ़ी कुछ देखने को मिले। एंड then इसके बाद हमें देखने को मिलेगा Jey Uso versus Finn Balor का मैच, तो ये भी एक काफ़ी बढ़िया मैच है। इसके बाद हमें अंड्राडे वर्सेस डोमिनिक मिस्टीरियो का मैच देखने को मिलेगा, ये भी काफ़ी ठीक ठाक मैच है। इसके बाद Katana Chance and Kayden Carter versus Chelsea Green and Piper Niven का मैच भी अनाउंस है, तो ये भी ठीक है। And Ivy Nile and Maxxine Dupri versus Candice LeRae और इंडी हार्टवेल का मैच अनाउंस है। तो ये कुछ ओवरऑल कल के मंडे नाइट रॉ के लिए एडवर्टाइज किया गया है कि सेमस, कोडी रोड्स और इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का मैच और मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमें सेमस का रिटर्न देखने को मिलेगा। तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं भाई कल के मंडे नाइट रॉ के लिए मसालेदार। एंड होप सो कि कल का मंडे नाइट रॉ बहुत ज़्यादा इंटरटेनिंग देखने को मिले, मतलब एक तरीके से मान के चलो। और होप सो कि कल की मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप भी परसों बढ़िया ही देखने को मिले। बाकी ये कुछ अनाउंस है, एडवर्टाइज है। बाकी आपका कुछ ओपिनियन रहेगा इस इस रॉ को लेकर कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर मेंशन कर सकते हो। बाकी बढ़ लेते हैं अगले अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि है भाई साहब Erick Rowan के डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न को लेकर। तो पी डब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से एक और लेटेस्ट खबर देखने को मिली है और इस खबर के वजह से ये पता चल रही है ना कि भाई Erick Rowan WWE के अंदर साइंड है और बहुत ही जल्द ये हमें देखने को मिलने वाले हैं। तो पिछले हफ्ते हमें यहाँ पर जो कि, जो कि डब्ल्यू देखने को मिला था, डब्ल्यू का रॉ, वहाँ पर जो कि Erick Rowan थे। तो इस हफ्ते हो सकता है कि जो Erick Rowan है इस हफ्ते डब्ल्यू के रॉ के बैक स्टेज में हमें होते हुए दिखाई दे सकते हैं, यानी कि रॉ के अंदर में भी हमें Erick Rowan रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाएं। रिपोर्ट्स पीडब्ल्यू इंसाइडर की तरफ से यही देखने को मिली है कि अब Erick Rowan डब्ल्यू के साथ में बने हैं और हो सकता है उनका हमें कभी भी रिटर्न देखने को मिल जाए, यानी कि Erick Rowan बहुत ही जल्द अपना रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकते हैं डब्ल्यू के टीवी टैपिंग्स पे। और I hope so कि हमें ऐसा ही देखने को मिले और बहुत ही जल्द हमारे प्यारे Erick Rowan finally WWE के अंदर अपना प्यारा सा रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाएं। और अंकल हाउडी वाला जो भी गिमिक देखने को मिलेगा, Uncle Howdy, Braun Strowman, Alexa Bliss, ये सारी जो हमें अच्छी खासी प्यारी रिटर्न्स हैं ये सब देखने को मिल जाए। I hope so कि काफ़ी कुछ बढ़िया ही देखने को मिले। बाकी बढ़ लेते हैं वैसे अगले अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट हमें हमारे देखने को मिल रहा है the people's champ the Brahma bull the Rock को लेकर। तो भाई The Rock के रिटर्न्स को लेकर क्या कुछ अपडेट है, कब तक रिटर्न हमें देखने को मिलेगा? ये तो सुबह उन्होंने रसलमेनिया के लिए बारे में बात कर दिया कि भाई मेरी आंखें हैं रसलमेनिया को लेकर, तो क्या वो समर स्लैम के अंदर आएंगे या फिर नहीं आएंगे? तो इसको लेकर रिपोर्ट्स ये देखने को मिली है कि स्मैशिंग मशीन फिल्म जो कि इसकी शूटिंग चल रही है, जिसको लेकर The Rock अभी शूटिंग के लिए जाते हुए दिखाई दी है, तो स्मैशिंग मशीन को लेकर रिपोर्ट्स ये देखने को मिली है कि थोड़ा बहुत शूटिंग डिले हुआ है, लेकिन जो स्मैशिंग मशीन की पूरी शूटिंग है, फिल्म शूटिंग है, वो पूरा खत्म हो जाएगा एक अगस्त तक। यस, एक अगस्त तक पूरा खत्म हो जाएगा। और फिर तीन अगस्त का जो कि डब्ल्यू का समर स्लैम का डेट है, तो यानी कि उससे पहले एक दो दिन का काफ़ी अच्छा खासा The Rock के पास टाइम मिल जाएगा। That means कि यहाँ पर अगस्त के समर स्लैम के अंदर चाहे तो the people's champ the Brahma bull the Rock appear हो सकते हैं। मे बी वो कोडी रोड्स के ऊपर अटैक कर दें, मे बी वहां पर वो मैच रसल कर दें, बट हमें यहां पर स्मैशिंग मशीन बहुत ही जल्द एक अगस्त तक उसकी शूटिंग खत्म हो जाएगी। इसके बाद The Rock समर स्लैम के लिए ऑब्वियसली फ्री है और इसके बाद एक्सपेक्टेशन तो यही लग रहा है कि भाई मे बी हमें यहाँ पर The Rock समर स्लैम की फ्यूड देते हुए दिखाई दे जाए, इसके बाद फिर डब्ल्यू के साथ में रसलमेनिया तक बनते हुए दिखाई दे जाए। Let's see ऐसा ही कुछ देखने को मिलता है या फिर नहीं, बट ये कुछ यहाँ पर The Rock को लेकर अपडेट्स देखने को मिल रही है। भाई होप सो कि काफ़ी कुछ बड़ा तगड़ा रिटर्न देखने को मिले और The Rock जैसे ही रिटर्न करेंगे काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर उन पर डिपेंड करती है। आप लोग को पता ही है यहाँ पर सोलो सिकोआ वाला कैसा फ्यूड चल रहा है, then इसके बाद यहाँ पर रोमन रेंस वाली क्या सिचुएशन चल रही है, एंड then इसके बाद हमें यहाँ पर जिस तरीके से overall blood line versus blood line वाली स्टोरी फॉर्म करते जा रही है, तो यहाँ पर The Rock का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ऐसे में यहाँ पर The Rock हो सकता है समर स्लैम तक टाइम बनाते हुए दिखाई दे जाए और उसके बाद फिर वो सारी चीज़ों को अंजाम देते हुए दिखाई दे जाए।
बाकी बढ़ लेते हैं अगले अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है इस हफ्ते के, मतलब इस हफ्ते के नहीं भाई सॉरी गलती से निकल गया, Brock Lesnar को लेकर बात करेंगे। The beast incarnate Brock Lesnar क्या हमें बहुत ही जल्द रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे, और क्या रिटर्न जब देखने को मिलेगा तो क्या हमें उनका return as a face superstar देखने को मिलेगा? क्योंकि अभी तक तो हमें एज अ हील सुपरस्टार देखने को मिल रहे थे, फिर उसके बाद यहाँ पर थोड़ा टर्न देखने को मिला तो कोडी रोड्स को ओवर करके समर स्लैम के चले गए। तो अभी तक Brock Lesnar देखने को नहीं मिले। फिर जैनल गार्नेट वाला जो केस देखने को मिला उस केस की वजह से यहाँ पर Brock Lesnar फंस गए थे। Brock Lesnar को मेंशन नहीं किया जा रहा था, अब Brock Lesnar को मेंशन किया गया है। Brock Lesnar को लेकर डब्ल्यू बातें कर रही है, इवन यहाँ पर ट्रिपल एच रेसलमेनिया के प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी बात कर चुके हैं। तो ऐसे में यहाँ पर क्लियर मैसेज है कि Brock Lesnar हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे। अब जल्दी रिटर्न करेंगे या फिर लेट रिटर्न करेंगे, लेकिन कंफर्म है कि डब्ल्यू Brock Lesnar का रिटर्न करवाएगी और Brock Lesnar डब्ल्यू के अंदर रिटर्न करेंगे। तो वो किस रूप में रिटर्न करने वाले हैं, क्या उनका हमें इस बार जो रिटर्न देखने को मिलेगा वो एज अ फेस सुपरस्टार देखने को मिलेगा? तो यस 110% लॉक्ड है कि अगला जो Brock Lesnar का रिटर्न होगा वो हमें एज अ फेस सुपरस्टार ही देखने को मिलेगा। डब्ल्यू यहाँ पर शायद ही वो बैडएस वाला कैरेक्टर लाते हुए दिखाई दे जाए। अब अब ऑलरेडी हम सभी लोग जानते हैं कि भाई वो हील वाले कैरेक्टर को लेकर काफ़ी ज़्यादा लोग इंस्पायर होते हैं Brock Lesnar के, बट Brock Lesnar वाला हील कैरेक्टर हम लोग चाहते हैं कि पर्सनली वो देखने को मिले, but Brock Lesnar as a face देखने को मिलेंगे। बट फैंस यहाँ पर चाहेंगे कि Brock Lesnar का हील वाला कैरेक्टर देखने को मिले जो कि हमें 2016 के टाइम पे देखने को मिलता था। सो let's see W क्या करती हुए दिखाई देती है, हील हील कैरेक्टर या फिर फेस। आप लोगों का क्या थॉट्स है कमेंट्स में जरूर बता सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। इंस्टा, Twitter, WhatsApp चैनल सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर फॉलो कर लो। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस। हर बार ये गेम करे, खून मेरा बॉयल करे, लिखनी है कहानी मुझे बोलो ना जुबानी, इन्हें ले लिया सौ फेरा, दिखता ना इनका सवेरा, वर्ड्स और रीलोड स्टार्टअप।